जब प्राइवेट पार्ट्स में वजाइना में इचिंग की समस्या आती है तो लड़कियाँ काफ़ी पैनिक करने लग जाती है, स्पेशली अगर ये इचिंग जो है ये खुजली काफ़ी लंबे वक्त तक चले, इसके साथ ही अजीब तरीके से डिस्चार्ज भी होने लगे, तो इसके क्या कारण हैं?
अ, देखिए, सबसे पहली बात, you talking about the married और द अनमैरिड, है ना। अगर कोई लोग, जो औरतें जिन लोगों का संपर्क नहीं हुआ है, दे आर अनमैरिड टेक्निकली, तो उन लोगों को अगर इचिंग हो रहा है तो हम, जहाँ तक हम, मेरा एक्सपीरियंस है अपने ओपीडी का, ये लड़कियाँ डॉक्टर के पास जाने से शर्माती हैं और घर ही में अपना, अपना दिमाग इस्तेमाल करती हैं और घर ही में डेटॉल इस्तेमाल करने लगते हैं, बिकॉज उन लोगों को लगता है इन्फेक्शन है, इन्फेक्शन का हल है डेटॉल। तो ये अपना बहुत बड़ा नुकसान कर रही हैं अगर ये लोग डेटॉल या किसी तरह का केमिकल आप अगर वजाइना के एरिया में यूज़ कीजिएगा तो आप ये याद रखिए, आपके वजाइना में आपके खुद सोल्जर्स खड़े हुए हैं, आपके सिपाही हैं, जिसको जो भी बैक्टीरिया ही कहलाते हैं, ठीक है, पर वो आपके फ्रेंडली बैक्टीरिया हैं, वो आपके वजाइना को और उस प्राइवेट पार्ट्स को वो आ, अच्छा मतलब उस उन उसके आ, उसकी तरफ से वो लोग लड़ते हैं बाहर के बैक्टीरिया से। जैसे कि अगर मेरा गार्ड खड़ा हुआ है यूनिफॉर्म में और वो उसी को आप मार देंगी अगर आप एंटीबायोटिक ये इस्तेमाल करेंगी, डेटॉल यूज करेंगी, तो क्योंकि डेटॉल तो नहीं पहचानता ना कि ये बैक्टीरिया दुश्मन वाला बैक्टीरिया की शरीर का बैक्टीरिया, वो तो जितने बैक्टीरिया दिखेंगे वो सबको मार देगा। तो आपके खुद का शरीर का जो बैक्टीरिया है जो लड़ता है आपके शरीर के लिए, वो भी खत्म हो जाता है और you become susceptible to infection. तब ऐसी लड़कियों को बार बार इन्फेक्शन होने का डर है। इसीलिए आपको अगर वजाइना में इन्फेक्शन है, डॉक्टर शर्माना नहीं है, डॉक्टर से ज़रूर मिलिए। और अगर आपको घरेलू नुस्खा ही चाहिए कि मतलब you don't want to go to a doctor for this small thing, तो एक कैंडिड बी क्रीम करके आता है, एंटी फंगल क्रीम, उसको इस्तेमाल कीजिए। वी वॉश और इस तरह के बहुत सारे आजकल शैम्पूज आए हैं जो लोकली इस्तेमाल करने के लिए, वो भी अवॉइड करना चाहिए। यही पाया गया है मेरे अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से जो मरीजों के साथ होता है कि जो लोग ज़्यादा वी वॉश यूज़ कर रही हैं उनको भी ज़्यादा इन्फेक्शन होने का चांसेस है। अपना हाइजीन मेंटेन कीजिए, panties should be changed daily. पेशाब करने के बाद या संपर्क करने के बाद, अब तो इतना अच्छा जेट आ गया है जो टॉयलेट्स के साथ जो अटैच्ड है, वो एक जेट मारिए और अपने आप को वाटर से क्लीन रखिए। Even using too much of soap is not recommended.
जी। तो मैम अगर हम लोग इन्फेक्शन की बात करें तो इसमें स्पेसिफिकली इचिंग की अगर बात की जाए तो इसके क्या-क्या रीजंस हो सकते हैं? क्योंकि इचिंग एक ऐसी चीज़ है जो कि काफ़ी ज़्यादा अनकंफर्टेबल कर सकती है, ज़्यादा इचिंग होने से रैशेस भी वहाँ पर आ सकते हैं, बहुत सेंसिटिव एरिया है तो।
जी, इचिंग के कारण सबसे इम्पोर्टेंट इज इन्फेक्शन.
जब भी आप इन्फेक्शन का इलाज अपने डॉक्टर से करवाती हैं, यदि आपका किसी भी इंसान के साथ संपर्क है तो आप उसके लिए भी आप दवाई लेके जाइए। अगर आप सिर्फ अपना इलाज कीजिएगा और जिसके साथ आप रहती हैं, वो पति है या फ्रेंड है, आप उसका अगर इलाज नहीं करवाइएगा, करिएगा, चार गोली का इलाज है, तो आपको इन्फेक्शन फिर वापस आएगा और बार बार इन्फेक्शन का इलाज कराने से आपका शरीर थेथर हो जाएगा और फिर एक दिन ऐसा आएगा कि कोई दवाई आप पे काम नहीं करेगी। इसलिए जब भी आप इन्फेक्शन को इलाज करें, you must treat the cause and the cause is usually the male. तो इसलिए मेल पार्टनर के लिए भी आप दवाई जरूर लेके जाएं, नंबर वन। नंबर टू, इचिंग का कारण ये भी हो सकता है, पस, अगर कोई मोटी औरत है, पसीना के कारण भी और जो कपड़े रगड़ाते हैं उसके कारण भी इचिंग हो सकता है। थर्ड कारण ये है, वाइट पैचेस हो जाते हैं कभी-कभी किसी को वजाइना में, उसके कारण भी आपको इचिंग हो सकता है। तो किस कारण इचिंग हो रहा है ये आप खुद नहीं समझ पाएंगी, आपको डॉक्टर के पास जरूर जाना चाहिए।
जी। आपने मैम सेक्सुअली एक्टिव महिलाओं के लिए तो बताया, लेकिन ऐसी जो कि एक्टिव नहीं है उन्हें अगर ये समस्या हो तो उसके पीछे क्या इन्फेक्शन हो सकता है, ये क्या इन्फेक्शन है, आप ये भी थोड़ा विस्तार से समझाएं।
जी बिल्कुल, जो लोग सेक्सुअली एक्टिव नहीं है उनको क्यों नहीं इन्फेक्शन हो सकता है? अगर उनका हाइजीन अच्छा नहीं हो या उनका बॉडी इम्यूनिटी अच्छा नहीं हो, अगर अच्छा अंदर से ताकतवर शरीर नहीं होगा तो आपको नॉर्मल बैक्टीरिया से भी आपको इन्फेक्शन हो सकता है। इसीलिए इन लोगों को क्रीम्स का, इन लोगों को इंसर्ट करने वाले टैबलेट्स नहीं मिलते हैं, लोकल क्रीम्स लगाया जाता है और खाने की गोली दी जाती है।
जी।